हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल learning station पे। चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को प्रेस करें। आज इस वीडियो में हम जिस टॉपिक के बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं वो है हमारा inclusive School के यूनिट फर्स्ट के थर्ड चैप्टर का last second last topic, that is infrastructural facilities required for inclusion in schools. मतलब कि जो हमें इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए स्कूल्स में इंक्लूजन लाने के लिए या समावेशी शिक्षा लाने के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं। Facilities and infrastructure play important role in serving special needs student in inclusive schools. कि जो भी फैसिलिटीज़ प्रोवाइड की जा रही है या जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उसकी क्या है, अहम भूमिका है जो इंक्लूजन है एजुकेशन में, उसका जो एम है उसको अचीव करने में। For example, student with visual impairment may need audio aid, कि जिनको देखने में समस्या है उनको क्या है ऑडियो एड की ज़रूरत हो सकती है, और जिनको क्या है उनको साइन इंडिकेट की ज़रूरत हो सकती है और अदर फैसिलिटीज़ की ज़रूरत हो सकती है। Students with hearing impairment need some visual sign, student with physical disability need ramp and spacious room in order to make them free freely. इसमें क्या है कि जो बच्चों को सुनने की प्रॉब्लम है उनके लिए विजुअल साइन हो सकते हैं, जिन बच्चों को जो फिजिकली डिसेबल्ड हैं उनके लिए रैंप या स्पेशियस रूम हो सकते हैं। उसके बाद है student with attention deficit may need less distraction and students with autism need well organised classroom. कि जिन बच्चों को जो अटेंशन है, जो कंसंट्रेट करने में समस्या होती है वो क्या है लेस डिस्ट्रैक्शन वाले रूम में होने चाहिए, उनकी जो नीड्स हैं। और जिनको ऑटिज़म है उन बच्चों के लिए क्या है वेल ऑर्गेनाइज्ड करिकुल क्लासरूम होना चाहिए। In order to implement the concept of inclusion, following are basic and the infrastructural requirements. कि जो हमारा इंक्लूजन का एम है या जो हमारा इम्पेयरमेंट है बच्चों में उसको दूर करने के लिए या उसमें कोई बाधा ना उत्पन्न हो उसको ख़त्म करने के लिए जो हमें इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए वो हमारे पास निम्नलिखित है। फर्स्ट है हमारे पास रैंप, यानी कि ढलान वाला रास्ता। जिन बच्चों को जॉइंट्स प्रॉब्लम होती है या ऑर्थोपेडिकली या फिर विजुअल, तो उन बच्चों के लिए क्या है रैंप्स हो सकते हैं कि स्टेयर्स पर उनसे चढ़ा नहीं जाता है, तो वो क्या है जो ढलान वाले रास्ते हैं उनसे क्या है इजीली जा सकते हैं, फिर चाहे वो व्हील चेयर पर हो या फिर चलने में थोड़ी उनको दिक्कत हो। उसके बाद है फंक्शनिंग ऑफ डोर, दरवाज़ों की कार्यप्रणाली की जो दरवाजे हैं उनमें कोई ऐसा उनकी जो फंक्शनिंग है वो प्रॉपर होनी चाहिए कि अगर उनको खोल रहे हैं तो वो रुके ना या इजीली खुल जाएं, या उनमें जो उनकी चौड़ाई है वो भी क्या है प्रॉपर होनी चाहिए ताकि जो डिसेबल्ड बच्चे हैं वो उनसे टकराए ना, उनको किसी प्रकार की चोट ना लगे। उसके बाद है अरेंजमेंट ऑफ फर्नीचर, जो भी फर्नीचर स्कूल्स में अवेलेबल है या स्कूल्स में लेके आना है उसकी जो अरेंजमेंट है वो प्रॉपर सिस्टमेटिक वे में हो ताकि जो डिसेबल्ड बच्चे हैं उनको किसी तरीके की कोई डिफ़िकल्टी फेस ना करनी पड़े। फॉर एग्जांपल अगर क्लासरूम में जा रहे हैं और जो बेंचेस है वो प्रॉपरली वहाँ पे अरेंज नहीं है तो क्या है जो हमारे विजुअल इम्पेयर्ड बच्चे हैं या जो डिसेबल्ड बच्चे हैं उनको क्या डिफ़िकल्टी होगी, वो क्या उनसे टकरा सकते हैं या उनकी वजह से उन्हें चोट भी लग सकती है। उसके बाद है लाइटिंग, तो इसमें क्या है कि जो रूम्स होते हैं उनमें क्या है प्रॉपर रोशनी होनी चाहिए कि जो विजुअल इम्पेयरमेंट होते हैं प्रॉपर रोशनी इन द सेंस कि उनको दिखाई दे प्रॉपर, ऐसा ना हो कि रूम में अंधेरा सा हो। उसके बाद है access to sink and toilet, sink और शौचालय तक जो पहुंच है वो इजी हो, वहाँ पर भी क्या है रैंप बने हो, स्टेयर्स ना हो और क्या है प्रॉपर फैसिलिटीज़ प्रोवाइड हो। एक्सेस टू ड्रिंकिंग वाटर, पीने के पानी तक पहुंच कि जहां पीने की पानी ज़्यादा दूर ना हो टंकी, वो क्या है ताकि बच्चे इजीली उस तक पहुंच सकें और अपनी जो भी उनकी नीड्स है उसको पूरा कर सकें। उसके बाद है रिसोर्स रूम, संसाधन कक्ष, तो क्या है स्कूल्स में अगर इंक्लूजन लाना है तो क्या है वहाँ पे रिसोर्स रूम होना चाहिए जहाँ पे जो डिसेबल्ड बच्चे होते हैं इन बच्चों को क्या है इनकी नीड्स के अकॉर्डिंग या फिर इंडिविजुअलाइज्ड या स्पेशलाइज्ड इंस्ट्रक्शंस दी जाती हैं। उसके बाद है ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी, यातायात की सुविधा, कि कई बच्चे ऐसे होते हैं जिनको क्या है आने जाने में दिक्कत हो सकती है, तो स्कूल्स को चाहिए कि प्रॉपर जो क्या है ट्रांसपोर्ट फैसिलिटीज़ बच्चों को प्रोवाइड की जाए ताकि क्या है वो इजीली स्कूल्स तक पहुंच सकें और अपनी जो डेली जो अपनी प्रतिदिन की शिक्षा है उसको ग्रहण कर सकें। उसके बाद है मेडिकल असिस्टेंस, कि स्कूल में क्या है बच्चों के लिए मेडिकल असिस्टेंस भी होनी चाहिए, चिकित्सा सहायता, कि अगर बच्चे को चोट लग जाती है या कोई प्रॉब्लम आ जाती है तो वहाँ पे उसके लिए मेडिकल प्रोवाइड किया जाए, बच्चे को मेडिकल हेल्प दी जाए, उसको अगर उसकी नीड्स के अकॉर्डिंग जो भी उसकी नीड है उस अकॉर्डिंग उसको ट्रीट किया जाए। उसके बाद है provision of psychological counselling and testing, मनोवैज्ञानिक परामर्श और परीक्षण, कि कुछ बच्चे जिनको जो मेंटली जिनको प्रॉब्लम्स है या जो पढ़ने में लैक कर रहे हैं उनको क्या है उनकी साइकोलॉजिकल काउंसलिंग होनी चाहिए, उनकी टेस्टिंग होनी चाहिए कि कहाँ पे बच्चे लैक कर रहे हैं या किस वजह से इनमें ये इम्बैलेंस आ रहा है। उसके बाद है यूनिवर्सल डिज़ाइन आर्किटेक्ट, कि जो हमारा डिज़ाइन होना चाहिए स्कूल का वो सभी बच्चों की नीड्स के अकॉर्डिंग होना चाहिए, जिसमें डिसेबल्ड भी आ जाते हैं, हमारे नॉर्मल बच्चे भी आ जाते हैं या एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी भी आ जाते हैं, तो मतलब कि सभी की नीड्स को मद्देनज़र रखते हुए ऐसा जो हमारा डिज़ाइन है स्कूल का, आर्किटेक्ट है, वो इस तरीके का होना चाहिए। उसके बाद है असिस्टिव टेक्नोलॉजी। तो असिस्टिव टेक्नोलॉजी में क्या है कि उनको तकनीकी की सहायता यानी कंप्यूटर, कंप्यूटर एडेड या फिर हमारे प्रोजेक्टर हो गए या कोई भी मल्टीमीडिया अप्रोच, तो उस तरीके से पढ़ाया जाए ताकि जो उनमें कहीं पे वो अगर लैक कर रहे हैं या उनको समझ नहीं आ रहा है तो अगर इनका यूज़ करेंगे तो वो ईज़िली उस चीज़ को समझ जाएंगे और उनमें क्या है अपने कॉन्सेप्ट को लेकर क्या है क्लैरिटी आएगी। उसके बाद है सेफ्टी मेज़र, कि उनकी सुरक्षा के लिए क्या है उपाय होने चाहिए कि जो सरफेस है वो स्लिपरी ना हो और क्या रास्ते में कुछ पड़ा ना हो। तो ये क्या है स्कूल्स की जिम्मेदारी है कि जो इन्वायरमेंट है स्कूल का वो इस तरीके का हो कि बच्चों को किसी प्रकार की किसी भी तरीके की चोट ना लग जाए। उसके बाद है इंक्लूसिव प्लेग्राउंड, समावेशी खेल मैदान, कि जो खेल मैदान है जहाँ पे बच्चे खेलते हैं अपने पीयर ग्रुप के साथ, अपने फ्रेंड्स के साथ, वो भी क्या है बच्चों की नीड्स के अकॉर्डिंग हो। ऐसे ना हो कि बीच में कुछ पड़ा है प्लेग्राउंड के या कहीं पे ऊंचा है कहीं पे नीचा है। तो इस तरीके से क्या है जो प्लेग्राउंड है वो भी क्या है मतलब डाइवर्स नीड्स के अकॉर्डिंग स्कूल को चाहिए कि एस्टेब्लिश्ड हो। उसके बाद है visual and auditory fire alarm, कि इसमें क्या है कि जो फायर अलार्म है बाय चांस स्कूल में क्या है आग लग जाती है तो अलार्म बजता है, परंतु अगर कोई बच्चा नहीं देख नहीं सुन सकता तो उसके लिए क्या है विजुअल अलार्म होना चाहिए कि बच्चे क्या है सामने देख सकता है। और ऑडिटरी होता है जिसको क्या है दिख नहीं रहा है पर सुनाई देता है, तो वो क्या है वो सुन के अलार्म का पता लग जाएगा और जो नहीं सुन सकता है उसे देख के पता लग जाएगा। तो इसमें क्या है कि विजुअल और ऑडिटरी फायर अलार्म होने चाहिए। उसके बाद है कि क्वाइट जोन्स, मतलब कि शांत क्षेत्र होना चाहिए, कि स्कूल में कुछ जगह ऐसी होनी चाहिए कि जहाँ पे शांति हो, जहाँ पे किसी प्रकार का शोर शराबा ना हो, ताकि जो बच्चे हैं जो डिसेबल्ड हैं, जिनमें इमोशनल इम्बैलेंस रहता है या जो इजीली इरिटेट हो जाती हैं, इम्पल्सिव हो जाते हैं, उनको क्या है वो रिलैक्स हो सकें, अपना जो उनका स्ट्रेस है वो कम हो जाए और उनको किसी प्रकार की इरिटेशन ना हो। तो ये थे हमारे infrastructural facilities required for inclusion in schools. इसमें और भी आ सकते हैं हमारी, जैसे बेंचेस की आ गई, हमारे पास व्हील चेयर्स आ गई, तो ये सारे भी इसमें इंक्लूड कर सकते हैं कि बच्चों की नीड्स के अकॉर्डिंग ये सब होना चाहिए या उनको जो मेडिकल एड्स हैं वो प्रोवाइड होनी चाहिए, तो ये सब भी इसमें ऐड कर सकते हैं। तो ये था हमारा infrastructure of facilities required for inclusion in school. तो आज के लिए इतना ही था। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.